आज एक महत्पूर्ण पोस्ट फेस्बुक पर पढ़ने को मिली हूँ महत्पूर्ण इसलिए कि उसमें जीवन के एक महत्पूर्ण आयाम के संबन्द में चर्चा थी कोई यूअप किसी ओसो की सन्यासिन से पूछता है एक और चीज पूछूँ मुझे सेक्स बहुत ही अच्छा लगता है उसे कैसे सेटिस्फाई करूँ साधी नहीं हुई है ओसो में कुछ प्रोवीजन है इसका उन वसो सन्यासिन ने अपने इस तर पर अच्छा उत्तर दिया लेकिन उससे कहीं अधिक यह प्रश्ण महत्पूर्ण है और प्रासंगिक है सबसे पहली चीज इसमें यह सूचना है इस पर विचार करना आवस्यक है यह प्रस्ण पूछा क्योंकि है वर्तमान समय में चारो और अगर मैं प्रकृति को छोड़ दूँ तो पूरी तरह कामोदीपक वातावरण है चाहे वो विच्यापन हो चाहे पहनने ओड़ने का धंग सलीका हो और भी बहुत सारी चीज़े है और इस सब के चलते हैं एक युग जिसके अंदर काम का ज्वार उठ रहा हो तो वह अगर यह प्रस्ण करे तो पूरी तरह प्रासंगिक है समझने जैसा है ध्यान देने जैसा है केंद्र इस प्रस्ण का यह है कि किसी युगा के अंदर जब सेक्स की उज़ा बल्वती हो उबाल मारने लगे तो उसके पास उसका विकल्ब क्या है यद्यपी समाज काफी खुले पंद की और बढ़ रहा है लेकिन सेक्स की जो समझ है वह उस इस्तर पर संभवतन नहीं है जिस इस्तर पर पहले थी मैं उस प्राचीन भारत को याद करता हूँ जहां हमने सेक्स को दिव्यता प्रदान की उसे समझने के लिए मंदिर स्थापित किये उसे जीवन में दैवत प्रदान किया लेकिन वर्तमान में अगर देखा जाए तो सेक्स या तो मजाक का भी से है या मन रंजन का भी से है और उससे आगे बढ़ें तो व्यापार जो भी हो इस्थिती लेकिन ऐसे युवक जिनकी सेक्स के प्रती समझ अभी निर्मित होनी है उनको समझना है उसके लिए हम क्या दे रहे है समाज उनको क्या दे रहे है क्या कोई ऐसा मंदिर है जहां वो जाके इस प्रस्थित को पूछ सके जहां वो कह सके कि हां मेरे पास ये काम उड़ जा है इसका मैं क्या करूँ वो किसी मित्र से पूछता है इंटरनेट पर खोचता है अधिकांस जानकारियां अधिकचरी है उस स्वरूप में नहीं है जिसमें उन्हें होना चाहिए या तो नितांत मेडिकल साइंस प्याधारित है जिसे वो जानना नहीं चाहता या फिर ऐसी जानकारियां है जो उसमें फैंटेसी क्रियेट करती है स्वपन जाल बुनती है कलपनाएं बुनती है उसमें उसे आनन दाता है और वहीं वो फसता है अब अगर ऐसे में उसे कहीं संभावनाय दिखती है कि यहां से मुझे कोई उत्तर मिलेगा कोई प्रति उत्तर मिलेगा कोई प्रतिक्रिया मिलेगी वहाँ से अगर वो कुछ पूछता है तो उसमें बुरा क्या है सहज है जैसा मैं कहता हूँ कि सेक्स संभावना और उपलब्धता पर आधारित होता है सामान न्यत्त विशिष्ट संदर्भों की बात नहीं कर रहो है तो संभावना और उपलब्धता जहां उसे दिखाई पड़ती है वहाँ वह कुछ प्रस्म पूछ लेता है जो कि सौभाविक है इसमें सबसे पहला काम है वो है हमें ऐसे युवाओं के लिए ऐसे युवाओं के प्रति अपना दिष्टिकोन ठीक करना होगा हमें समझना होगा कि वो क्यों ये प्रस्म पूछ रहे हैं और इसका हल क्या हो सकता है इसी पोस्ट में नीचे किसी मित्र ने कमेंट किया था कि उसे बता दो कि सेक्स आजकल बिकता है और वो कहीं दिल्ली की किसी रेड लाइट एरिया का पता बता दें ये उन्होंने कमेंट सिया था ये रेड लाइट एरिया अगर सेक्स का समाधान होते तो कब का दुनिया में सेक्स का समाधान हो चुका होता है बहुत दिनों से ये इसे सास्वत व्यापार भी कहा जाता है जारी है और लोग इसमें लीन भी है सनलग भी है कुछ देस तो इसको माननेता देते हैं कुछ देसों में इसकी माननेता नहीं है अपनी अपनी समझ है अबनी अपनी संस्कृति, अपनी अपनी सोच है लेकिन वेश्या बृत्ति कहें मुझे यह सब्द अच्छा नहीं लगता साथ देह व्यापार कहें यह भी अच्छा नहीं लगता पर सब्द ए इसका प्रयोग संदरखुक अंसार किया जा सकता है देह व्यापार काम की उर्जा का रूपांत्रा नहीं कर सकता क्योंकि यह व्यापार है और इसमें पैसे के लिए कुछ उपलब्ध किया जाता है और उसका आधार होता है पैसा धन जो आपको मिलता है वो धन के अनुपार में होता है लेकिन जिस तरह से उसका प्रस्ण है कि इसको कैसे सैटिस्फाइट करूँ इसका हल उसे नहीं मिलेगा तो वेश्या वृत्ती में भी या देवे आपार में भी इसका हल नहीं है एक सास्वत हल खोजा समाजने वो है विवाह विवाह भी इसका कोई सार्थक हल नहीं दे पाया अगर विवाह सार्थक हल होता है तो अभी तक सब निस्काम हो चुके होते हैं सैटिस्फाइड हो चुका होता स्टार प्लस की धारवाहिकों में जो कुछ देखने को बिलता है वो साथ हमारे समाज में वास्तों में यथार्थ में देखने को बिल रहा है वो नहीं मिलता तो विवाह भी नहीं है पस्चिम मुक्त यहनाचार को देख चुका अब भारत उसकी नकल करने वाला है अनुकरन करने वाला है जर्मनी और थाइलेंड इसे जी रहे हैं इस जीवन को और कुछ देशों ने प्रतिबंद लगा कर भी देख लिया कड़े प्रतिबंद लगा दो मृत्त दंड देदो वह भी करके देख लिया कहीं हल नहीं है तो उस युवक ने अगर वोसों की सिस्या से यह पूछा तो बहुत ठीक जगह पूछा क्योंकि वहीं उत्तर मिल सकता था और वहाँ भी उसे उत्तर नहीं मिलेगा तो फिर इसका सही उत्तर गहीं नहीं और उस पूरे उत्तर को मैंने देखा तो वास्तों में उस युवक की प्रेम पूर्णधंग से निंदा की गई थी कई बार हम बड़े कड़े सब्दों में निंदा करते हैं कई बार बहुत मुस्कुरा करते हैं लेकिन निंदा का जो स्वर है उस उत्तर में बज़ रहाता है उत्तर में पहले कहा गया कि उसो से जुड़े गए तो सेक्स जाता रहेगा उनको ज़रा देखना चाहिए कि कितने लोग उसो से जुड़े और कितने का सेक्स चला गया क्योंकि मैं खुद उसो का सिस्जी इसलिए मुझे पता है दूसरा बोलती है कि उसो में बाहर सेक्स दिखाई देता है लोगों को भीतर जाओ तो नहीं है सच तो यह है कि इस पूरे घटना चक्र में इस पूरे प्रश्णोतर में उसो को घसीटा नहीं जाना चाहिए और वो इसलिए आ जाते हैं कि उन्होंने सेक्स पे बात की उनकी समभुक से समादी की और सीधी सीधी बात दे इसलिए वो जहां भी सेक्स की बात होती है उसो को खीच लाया जाता है जबकि होना यह चाहिए कि उस व्यक्ति की बात हो जो ये प्रस्णों पूछ रहा है उस व्यक्ति से बात हो जो इसका उतर दे रहा है क्योंकि हम दोनों की समझ महत्पूर्ण है पूछने वाले और बताने वाले की कि उसों के संदर्व ग्रंथ है प्रवचन है वह अपने आप में महत्पूर्ण है लेकिन संबंध हमारे और पूछने वाले और बताने वाले के महत्पूर्ण है उस तल पर चर्चाओ फिर उन्होंने इसी उत्तर में कहा क्या बकवास है लोग उसों में सेक्स ढूंते हैं स्वाविक है जब उसों ने सेक्स पर बात की तो लोगों को वहां संब्हावना दी है और वहां ढूंना स्वाविक है उसों कहते भी हैं कि मेरा आस्रा में एक चीज़ साला है यहां तरह तरह के बीमार लोग आएंगे और मैं चीज़ सक हूँ यहां उनका इलाज होता है और उसों कम्यून में थेरेपी ग्रूप भी चलते हैं यह बताता है कि वहां संब्हावनाएं हैं किस तरह की हैं कैसी हैं यह अलग बात है और इस उत्तर के दोरान उसों संग्यासिन ने इसका वर्णन किया भी इसका जिक्र किया कि सेक्स बुरा नहीं है और दबे जुबान वो इसकी निन्दा भी करती रही है उसों के अस्पताल में सेक्स की इच्छा से नहीं सेक्स के इलाज के लिए आएं बड़ा अद्भुत विचार है उनका जब आपको यह लग रहा है कि सेक्स की इच्छा ही बीमारी है तो उसे तो जाना ही पड़ेगा उस अस्पताल में पूरे समाज में सेक्स की इच्छा को ही बीमारी मान लिया गया तो आप कहां जायो मैं अक्सर मजाग में कहता हूँ पर यह एक बहुत कड़ी सच्चाई है कि जब बच्चा विद्याले में जाता है यह उससे पहले भी लें तो आस पडोस में जितनी लड़किया है उनसे कहा जाता है यह दीदी है बहन है विद्याले में जाता है तो जो लड़किया है उन्हें कहा जाता है कि यह बहने हैं तुम्हारी सरस्वति सिसु मंदीर तो ऐसी विद्याले हैं जहां वाकाइदा राखी बंधवाई जाती है फिर जब यूगा होता है काम काज में लगता है अपने कार्याले में जाता है तो वहां भी यूतियां हैं तो उन यूतियों की प्रति भी वो किसी से पूझ भी नहीं सकता भारत में तो किसी से काम निवेदन करना ही अपराद है सेक्स एक्पॉइटेशन है केवल उसके पास विकल्प अगर बसता है अगर कोई इमानदार यूग है तो उसके पास केवल विकल्प बसता है विवाह का और विवाह भी संभावना और उपलब्धत्ता पर किंद्रित होता है प्रेम करने की आजादी नहीं के बराबर हालागी समाज बदल रहा है लेकिन उसमें भी बड़े तमासे हैं बड़े जहमेले हैं इतना आसान नहीं है बड़े सहरों में होगा लेकिन कस्बों और गाओं में जहां सब एक दूसरे को पहचानते हैं मुह में दुपट्टा बांद के भी घूमने से काम नहीं चलता है वहां कपड़ों से पहचान लिये जाते हैं किस के साथ बैटके किस मोटर साइकल से कहा जा रहा है इतना आसान नहीं है किसी के साथ हसते बोलते देख लिए गए तो सारे गाओं में चर्चा हो जाती है विद्याले में अगर किसी कोने में एक यूअग यूती चर्चा कर रहे हैं सारे लोग वहाँ का स्टाफ से लेकर के स्टूडेंट तक एक अलग दृष्टिकोन से दोनों को देखने लगते हैं तो ऐसे में उस यूअग के पास विकल्ब क्या है समाज क्या विकल्ब दे रहे है उसके अंदर जो काम की उर्जा बलवती हो रही है उबाल मार रही है उसके लिए क्या भी कल्ब है उसके पास क्या भी कल्ब है कहां जाए हो किस से पूछे एक किसी मित्र ने उसी में एक कमेंट कर दिया है बड़े अच्छे ओसो टाइंस या ओसो बर्ल किसी किताब के पन्ने ही उन्होंने डाल दिये हैं उसमें उसकी फोटो डाल दिये है उसमें हस्त मैथन पर बड़ा विस्तार से लिखा है उनका कहना है या वो कहना चाह रहे हैं कि हस्त मैथुन करो अगर वो योगिक प्रक्रिया से गुजरते तो साथ उनको पता होता कि हस्त मैथुन क्या उच्छकता नहीं है या कोई विकल्ब नहीं है उसी में किसी एक महिला ने कमेंट किया है कि हम वोसों कि सन्यासिन को लोग प्रोश्टिट्यूट समझते हैं हो सकता है उनका रुभा हो उनके विचार हो लेकिन मेरी समझ इस दिसामी ये है कि किसी व्यक्ति को यह दिखता है कि यहां से यह उत्तर मिल सकता है यह इस विशाय पर सोचते हैं समझते हैं सही समझ यहां से मिल सकती है पूछता है तो इसका आर्थ यह नहीं कि वो प्रोस्टिटूट समझता है बलकि इसके विप्रीद मेरा अपना अनुभाविया है हो सकता है मैं गलत हूँ अधिकान्स जिन्हें मैं जानता हूँ वे वोसो की सिस्या अपनी इच्छा से नहीं बनी है वोसो उनका चुनाव नहीं है उनका खोज नहीं है वे वोसो से जुड़ी है तो उसके पीछे कुछ कारण है या तो उनके पती वोसो के सिस्य है या उनके पिता उसों के सिश्य है या उनके भाई या उनका प्रेमी मुझे आज तक ऐसी कोई महिला नहीं मिली जो उसों की सिश्य हो और खुद गई हो मेरी जानकारी में कि मैं उसों की सिश्या बनना चाहती हूं मेरा परिवार कुछ भी हो, कुछ भी कहे मुझे सत्य पाना है, सत्य खुद नहीं या जिस भी कारण से, जिस भी वज़ा से तो उसों उसका चुनाव हो ऐसी एक भी सिश्या नहीं मिली तो जब उसों की सन्यासी नो का समझ का इस तरह ऐसा है तो उनसे इस चर्चा इस तरह की प्रस्ण पूछने पर सार्थक उत्तर किया पेच्छा नहीं की जा सकती मैं अपने अनुफों से कहता हूँ कि आज भी अगर मैं किसी वज़ों की सिश्या से सेक्स सम्मंदित बात करने बैठ जाओं कितनी भी स्वस्त हो चर्चा हो वो असहज महसूस करें क्यों? जब उनका ये इस तरह है तो बागी जगा तो जगा ही नहीं बची बागी से तो बात ही नहीं कर सकता तो यहां से फिर यह दुस चक्र सुरु होता है और जिसमें पूरा समाज सनलकन है और दुख की बात ये है कि कुछ नहीं किया जा सकथा हाँ यदि कोई व्यक्तिगत रूप से जुड़े खोजे इमानदारी से होगा कुछ कई वार इधर उधर हाथ पैर मारे जाएंगे कुछ गलत परिणाम भी होंगे लेकिन मिलेगा और मैं ये अपने अनुभाव से कहता हूँ कि अगर खोज सार्थक है निष्ठा से भरी हुई है तो सही दिशा में जरूर हल मिलेंगे और इसके लिए ओसो से बढ़िया भी कल्ब कोई नहीं है क्योंकि ओसो मेरी जानकारी में पहले ऐसे गुरू है जिन्होंने तंत्र को इतने सार्थक और व्यापक और सटीक धंग से मनुस्य के सामने रखा और मैं युवाओं से ये बिच्छा करता हूँ कि वे तंत्र कान भ्हमन करें योग को साधें योग युप्थ हों फिर ये सारे प्रस्ट अपने आपती रोहित हो जाएंगे धन्यवाद